हेलो मेरे प्रिय छात्रों, आप सभी का एक बार फिर स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं mp gk के टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन। अगर आप MP police, peb vyapam, MPPSC परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो को पूरा देखेंगे, क्योंकि आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं very very most important question. तो सभी छात्र ऑनलाइन आ जाएं, स्टार्ट करें। आंसर जानते हैं तो आप कमेंट जरूर करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है स्क्रीन पर, निम्न में से कौन सा मंदिर खजुराहो में नहीं है? आंसर जानते हैं कमेंट करेंगे। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, कौन सा मंदिर आपका खजुराहो में नहीं है? नोट कर लें। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का आपका सी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट होगा, दशा अवतार, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर सेकंड, आला उदल संबंधित थे। आंसर जानते हैं कमेंट करेंगे, स्टार लगा ले। अच्छा क्वेश्चन है, आला उदल संबंधित थे कहाँ से? आंसर जानते हैं कमेंट करेंगे। क्वेश्चन नंबर सेकंड, आला उदल संबंधित थे। क्वेश्चन नंबर सेकंड का बच्चों सी आंसर करेक्ट होगा आपका महोबा से। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर थर्ड, गुजरी महल किसने बनवाया था? आंसर जानते हैं कमेंट करेंगे, सही आंसर क्या होगा। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। गुजरी महल आपका ग्वालियर में है, ठीक है, राजा मानसिंह ने बनवाया था। क्वेश्चन नंबर थर्ड का आपका बी आंसर यहाँ पर करेक्ट होगा, ठीक है। आंसर जानते हैं तो कमेंट जरूर करें। क्वेश्चन नंबर फोर, तानसेन का मकबरा कहाँ स्थित है? आंसर जानते हैं कमेंट करेंगे, सही आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर फोर का ये ऑप्शन करेक्ट होगा, तानसेन का मकबरा आपका कहाँ पर है? ग्वालियर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर फाइव, मध्य प्रदेश का कौन सा नेहरू की कैबिनेट में पहले रक्षा मंत्री बने, बाद में गृह मंत्री बना दिया गया? आंसर जानते हैं कमेंट करेंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव, फाइव का बच्चों सी आंसर आपका करेक्ट होगा, कैलाश नाथ कटोच। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर सिक्स, आंसर जानते हैं तो कमेंट करेंगे, सही आंसर क्या होगा। उन्नीस सौ छप्पन में मध्य प्रदेश का कौन सा क्षेत्र महाराष्ट्र में मिला दिया गया था? Very very most important question है, सभी छात्र कमेंट करेंगे, सही आंसर क्या होगा। उन्नीस सौ छप्पन में मध्य प्रदेश का कौन सा क्षेत्र महाराष्ट्र में मिला दिया गया था? नोट कर लें। क्वेश्चन नंबर सिक्स का सी आंसर आपका करेक्ट आंसर होगा आपका विदर्भ। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर सेवन, विदेशी पर्यटक के लिए मध्य प्रदेश का कौन सा पर्यटन स्थल सर्वाधिक आकर्षण का केंद्र है? नोट कर लें। क्वेश्चन नंबर सेवन का करेक्ट आंसर क्या होगा? सेवन का आपका डी आंसर यहाँ पर करेक्ट होगा, नोट कर लें, खजुराहो।
नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर एट, आंसर जानते हैं तो कमेंट करेंगे, सही आंसर क्या होगा? किस राजवंश ने भारत को प्रसिद्ध खजुराहो के मंदिर दिए? आंसर जानते हैं कमेंट करेंगे, सही आंसर क्या होगा? खजुराहो के मंदिर किसने दिए? आंसर जानते हैं कमेंट करेंगे। क्वेश्चन नंबर एट का सी आंसर करेक्ट होगा, चंदेल शासकों ने। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नाइन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, कमेंट करेंगे, सही आंसर क्या होगा? मध्य प्रदेश की कितनी जनसंख्या गरीबी रेखा के नीचे आती है? गरीबी रेखा से नीचे आती है। क्वेश्चन नंबर नाइन का बी आंसर यहाँ पर करेक्ट होगा, थर्टी सेवन परसेंट। ठीक है, आंसर जानते हैं तो कमेंट जरूर करेंगे। क्वेश्चन नंबर टेन, भूवैज्ञानिक दृष्टि से मध्य प्रदेश भाग है किसका है? कमेंट करेंगे। क्वेश्चन नंबर टेन का बी आंसर करेक्ट होगा आपका Gondwana land. Next question screen पर क्वेश्चन नंबर ग्यारह, नर्मदा नदी की मध्य प्रदेश में कुल लंबाई कितनी है? आंसर जानते हैं कमेंट करेंगे। क्वेश्चन नंबर ग्यारह का करेक्ट आंसर क्या होगा? सभी छात्र कमेंट करेंगे। क्वेश्चन नंबर ग्यारह का करेक्ट आंसर होगा ये ऑप्शन होगा। मध्य प्रदेश में बच्चों नर्मदा नदी की लंबाई कितनी है? एक हज़ार सतहत्तर किलोमीटर। ये ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर बारह, भारत की सबसे बड़ी आदिवासी जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? आंसर जानते हैं कमेंट करेंगे। क्वेश्चन नंबर बारह का बच्चों सी आंसर करेक्ट होगा आपका मध्य प्रदेश। क्वेश्चन नंबर तेरह, मंडला राजधानी थी, कहाँ की है मंडला राजधानी? आंसर जानते हैं कमेंट करेंगे। थर्टीन का बच्चों करेक्ट आंसर क्या होगा? थर्टीन का आपका सी आंसर करेक्ट होगा, मंडला राजधानी थी किसकी? गोंड की। नोट कर लें, थर्टीन का आपका सी आंसर करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, मध्य प्रदेश के किस क्षेत्र से टंगस्टन प्राप्त होता है? आंसर जानते हैं कमेंट करेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का बच्चों करेक्ट आंसर क्या होगा? मध्य प्रदेश के किस क्षेत्र से टंगस्टन प्राप्त होता है? फोर्टीन का सी आंसर करेक्ट होगा आपका होशंगाबाद क्षेत्र। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, आंसर जानते हैं कमेंट करेंगे, सही आंसर क्या होगा? कालिदास के किस ग्रंथ में अमरकंटक के सौंदर्य का चित्रण की, किया गया है? ठीक है, किस ग्रंथ में किया गया है? स्टार लगा लें, अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सकता है। कालिदास के किस ग्रंथ में अमरकंटक के सौंदर्य का चित्रण किया गया है? ठीक है, क्वेश्चन नंबर पंद्रह का आंसर नोट कर ले बच्चों, सी आंसर करेक्ट होगा इसका मेघदूतम। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर सिक्स सिक्सटीन, विदिशा किस नदी के किनारे पर स्थित है? नोट कर लें, विदिशा नदी के तट पर स्थित है। आंसर जानते हैं, कमेंट करेंगे। सोलह का करेक्ट आंसर क्या होगा? विदिशा बच्चों आपका बेतवा नदी के तट पर है, नोट कर लें। सिक्सटीन का आपका ए ऑप्शन करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, डायनासोर जीवाश्म राष्ट्रीय पार्क की स्थापना किस जिले में की जा रही है? Very very most important question है, सभी छात्र कमेंट करेंगे। सेवनटीन का करेक्ट आंसर क्या होगा? डायनासोर जीवाश्म राष्ट्रीय पार्क की स्थापना किस जिले में की जा रही है? क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का बच्चों सी आंसर यहाँ पर करेक्ट होगा आपका धार। क्वेश्चन नंबर एटीन, प्रथम खुली जेल कहाँ पर स्थित है? स्टार लगा लें, अच्छा क्वेश्चन है। होशंगाबाद, गुना, कटनी, झाबुआ। आंसर जानते हैं, कमेंट करेंगे बच्चों। प्रथम खुली जेल कहाँ पर स्थित है? क्वेश्चन नंबर एटीन का बी आंसर आपका करेक्ट होगा, कहाँ पर है? गुना में है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, भारत में इंग्लैंड का कौन सा दूत जहांगीर के पीछे अजमेर से मांडू आया? नोट कर लें। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का बच्चों करेक्ट आंसर क्या होगा? नोट कर लें। नाइनटीन का आपका बी आंसर करेक्ट होगा, टॉमस रो। ठीक है, आज का लास्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर, सभी छात्र कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। मध्य प्रदेश में निम्न में से कौन सी बोली नहीं बोली जाती? सभी छात्र कमेंट करेंगे ट्वेंटी का करेक्ट आंसर क्या होगा। मध्य प्रदेश में निम्न में से कौन सी बोली नहीं बोली जाती? ट्वेंटी का बच्चों आपका डी आंसर यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका कोरबी। एक आवश्यक सूचना मेरे प्रिय छात्रों, अगर आप मध्य प्रदेश में MPPSC vyapam परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो आप सभी के लिए एक आवश्यक सूचना। सबसे पहले तो बता दें बच्चों, हम आपको हमारी यानी Lucky Sir आपकी Unacademy पर रोज रात को नौ बजे सामान्य अध्ययन यानी mp gk की लाइव क्लास लेते हैं। अगर आप mp gk पढ़ना चाहते हैं अच्छे से तो आप सभी हमारी लाइव क्लास में बच्चों जरूर आएँ। रोज रात को नौ बजे Unacademy पर क्लास होती है। आपको प्रोफाइल की लिंक बच्चों वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो आप सभी हमारी क्लास को जरूर ज्वाइन करें। ठीक है, अगर आप MPPSC vyapam परीक्षा की तैयारी करना चाहते हैं बच्चों तो Unacademy को अभी सब्सक्राइब करें, यहाँ पर मिलेगा आपको बहुत कुछ। सबसे पहले बात करेंगे हम फ्री बेनिफिट। अगर आपको Unacademy में फ्री में क्या-क्या मिलेगा, वीकली 500 से ज़्यादा आपकी लाइव क्लास होंगी विथ लाइव डाउट क्लियरिंग के साथ। फ्री लाइव क्विज होगा जिसमें दो बीस हज़ार से ज़्यादा क्वेश्चन आपके एग्जाम से पहले कवर किए जाएंगे। वीकली मॉक टेस्ट भी लिया जाएगा, सब कुछ फ्री, फायदे का लाभ उठाएं।
Unacademy के द्वारा अगर आप MP police vyapam परीक्षा की तैयारी करना चाहते हैं बच्चों, तो MP police constable के लिए हमारा बैच स्टार्ट हो चुका है 26 फरवरी से, ठीक है। आप देख रहे हैं सभी विषयों की तैयारी की जाएगी, डेली फ्री स्पेशल क्लास और वीकली मॉक टेस्ट होगा, ठीक है। सोमवार से शुक्रवार तक आपको क्लास होगी, ठीक है। शनिवार रविवार को आपका टेस्ट लिया जाएगा। अगर अब मान लो आप mp gk पढ़ना चाहते हैं तो सोमवार से शुक्रवार क्लास होगी, आशीष सर पढ़ाएंगे साढ़े चार बजे शाम को, तो आप ऑनलाइन आ जाएं। और Lucky Sir से पढ़ना चाहते हैं आप तो रात को नौ बजे ऑनलाइन आएंगे, ठीक है। आपको हमारी प्रोफाइल की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अब आपको Unacademy को कैसे इंस्टॉल करना है बच्चों, गूगल प्ले स्टोर से Unacademy लर्निंग ऐप को इंस्टॉल करें, सिलेक्ट योर गोल करेंगे MPPSC vyapam। इसके बाद हमारा रेफर कोड डालेंगे बच्चों कैपिटल में L U C K Y Lucky Sir. जैसे ही आप रेफर कोड डालोगे आपका फ्री कोर्स अनलॉक हो जाएगा। अब बात करेंगे प्लस फीचर्स में आपको क्या स्पेशल बेनिफिट मिलता है। फेवरेट एजुकेटर के द्वारा पढ़ने का मौका मिलेगा, कंप्लीट एग्जाम की प्रिपरेशन कराई जाएगी, regular live doubt clearing session होगा, पूरे सिलेबस का कवरेज किया जाएगा, Free Test सीरीज होगी, वीकली मॉक टेस्ट भी लिया जाएगा। इसके अलावा हम बात कर लेते हैं आपके लिए प्लस और Free Plan में अंतर क्या है। अगर आप सब्सक्रिप्शन लेते हो बच्चों तो आपका कंप्लीट सिलेबस कराया जाएगा, अनलिमिटेड प्रैक्टिस टेस्ट होंगे, अनलिमिटेड में पीडीएफ में नोट्स होंगे, regular live doubt clearing session होगा। जबकि फ्री में सबका लिमिट का होता है, यहाँ पर अनलिमिटेड होगा, ठीक है। कंप्लीट सिलेबस कराया जाएगा। अगर आप अच्छे से तैयारी करना चाहते हैं बच्चों, सब्सक्रिप्शन जरूर लें, ठीक है। और अगर आप टेन परसेंट का डिस्काउंट पाना चाहते हैं तो हमारा रेफर कोड यूज करेंगे Lucky Sir, आपको टेन परसेंट का बच्चों डिस्काउंट दे दिया जाएगा, ठीक है। लक्ष्य MPPSC परीक्षा के लिए हमारा हिंदी मीडियम वाले छात्रों के लिए नया बैच पाँच मार्च से स्टार्ट हो चुका है, तो आप सभी इस बैच को सब्सक्राइब करें। टेन परसेंट डिस्काउंट पाने के लिए रेफर कोड यूज करें Lucky Sir, ठीक है। और बच्चे हमारे प्लान है, अपनी सुविधा के अकॉर्डिंग आप प्लान ले सकते हैं, ठीक है। और आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट चाहिए तो हमारा रेफर कोड यूज करेंगे Lucky Sir, आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट दे दिया जाएगा, ठीक है। जानकारी अच्छी लगती है वीडियो को लाइक कर दें, शेयर करें, कमेंट करें, ठीक है। हम आपसे फिर मिलेंगे लेटेस्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, thank you.